आर्काइब्स प्रसारभार्थी प्रुजेंट्स टाइमलस ट्रेशर अफ गूल्डन एरा च्छ दशकों के लंबे और जुझारू संगर्ष के बाद जार्खन राज का सपना हकीकत में परिवर्तित हो गया है सन 1938 सिस्वी में जिस मांग को आदिवासी महसभा ने सरपत्म उठाया था उसे जार्खन नामधरी दलों ने सशक तरीके से आगे बढ़ाया था और हाल के वर्सों में तो इसे लगपक तमाम राष्ट्रिय राजनेतिक दलों ने भी अपने चुनावी घोशना पत्र में शामिल किया था पहुत इंतजार के बाद जब दो अगस दो हजार को लोगसभा ने तमाम आशंकां को निर्मल साबित करते वे बिहार राजिपुनरगठन विध्यक दो हजार को पारित किया तो पूरा जार्खन खुशी से जूम उठा धर्ती के प्राचिंतम भूभागों में एक जार्खन की या धर्ती आदी काल से अब तक की विभिन सभ्यताओं एवं संस्कृतियों की संगम रही है निश्चित ही या अद्भूत सयोग है कि सामुहिक्ता की जन कल्यानकारी भावनाओं को समेटी जार्खन का समाज इतिहास की कालखंडों में तमाम जन्जावातों के बीच अपनी संस्कृती एवं सभ्यता को आदुनिक्ता के साथ कायम रखे हुए है जार्खन शब्द का हज़ारों वर्षों का इतिहास रहा है मनुस संहिता में स्पष्ट वर्नित है कि जहां के निवासी लोहे के बरतन में पानी पीते हैं जहां खजूर की पटिया से बिझावन बनाया जाता है तथा जहां पत्तों के पत्तल पर भोजन किया जाता है चैतनी महाप्रभू भी इस शेत्र में रुके थें उन्होंने कहा था कि जारखन के वनों को देखकर ऐसा प्रतीत होता है कि यही व्रिंदावन है यहां के बाल-बालाओं को देखकर ऐसा एहसा एहसास होता है कि यही कनहिया है और यही राधा है यहां के परवतों का अवलोकन करने से ऐसी अनुभूती होती है कि यही कोवर्धन है जारखन छोटानाकपूर पठार के गर्व में बसा जंगल और पहाडी नदियों से घिरा वन प्रदेश है यह लगभग 21 डिगरी उतरी से 25 डिगरी उतरांश तथा 83 डिगरी पुर्वी से 87 डिगरी पुर्वी देशांतर रेखा पर स्थित है इस नई राजी का कुल शेत्रफा लगभग 80,000 वर किलोमीटर है और इसकी आबादी लगभग 3 करोड है इस नई राजी की राजधानी राजी होगी और इसमें लगभग 18 जिले शामिल होंगे जारखन का एक लंबा और गौरवशाली अतीत रहा है चंगल और जंगली जानवरों से भरे इस दुर्गम शेत्र में बहुत ही कम संख्या में विदेशी आकरमन हुए यहाँ शुरुवाती दौर में मुंडाओं का तथा बाद में लगभग 2000 वर्षों तक नागवनशी राजाओं का राज रहा अंग्रेजों के शासनकाल के दौरान भी यहाँ के मूल निवासियों ने उनकी पराधिंता को स्विकार नहीं किया सरदार आंदोलन, कोल विद्रो, संताल जागरन, भगवान बिर्सा का आंदोलन, 1857 की लड़ाई इस बात की ज्वलंत उधारन है स्वतंतरता सेनानियों में भगवान बिर्सा मुंडा, ठाकुर विश्वनात शाहदेव, पांडे गनपतराय, शेक भिखारी, निलांबर पितांबर, सिध्धु कानू आधी प्रमुख है कारगिल युद के दौरान भी भारत माता की लाज की रक्षा करने हेतु, अनेग जारखंडी यूकों ने सरहत पर अपने प्रानों की आहोती तक दी थी धन धाने से परिपुन, प्रचुर संपदाओं वाला या भुखन भारत के लिए प्रकृति का अनुपम उपहार है, जिसने देश को सशक्त आधारभुच सनवचना उपलप्त कराने के लिए मजबूत आधार प्रदान किया है हमारे देश का लगपक 40 प्रतिशत खनी चारखन में ही पाया जाता है काला हीरा, अर्थात, कोईला, लोहा, तामबा, अवरक, पॉकसाइट, यूरेनियम, मैंगनीज, एस्विस्टर्स जैसे खनीजों का भंडार एक बार फिर से इस नवराज के साथ ही तेश के विकास में अपनी महतुपोन भूमिका निभाएगा फलते फूलते बाग बगीचों के साथ हरे भरे जंगलों की लंबी श्रिंक लाएं इस धर्ती पर अध्भुत आननदाई छटा भिखेरती है इस धर्ती का ऐसा अकर्शन है जिसके मुपाश से कोई निकल ही नहीं पाता जह हो सेखी स्वेवन लड़ती एस से झावन पाता पाइबड में तर्टाबा ऊनुम नहीं पाता राउई सालाव तो चांवन पाता इस इसके से पाता रर र्लावर में पाता रर झाल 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 सुरज निकलने के साथ ही शुरू हो जाते हैं इनके काम काज महुआ चुनना बीडी के लिए पत्ते इकठे करना वन से अन्य उप्योगी फल फूल एवन जड़ी बूटियां इकठी करना ही इनकी जीविका का प्रमुख आधार है प्रकृति पुत्रों की पालन हार प्रकृति मात्रे रूप में और जंगल सरहुल और कर्मा पर्व के रूप में पुज्य है इन ते उहारों पर इनका उत्साह और आनंद देखते ही बनता है सरहुल और कर्मा इनके दो मुख्य पर्वों में जंगल के साल ब्रिक्ष और करम डाल की पूजा की ही प्रधानता है इस अवसर पर छूमते, नाचते, गाते, आदिवासियों की टोलियां जब सड़कों पर निकलती हैं तो आनंद का यह प्रवाह सबों को समेट लेता है और बिना किसी भीद भाव की बाल प्रिध, इस तरी पुरुष, अपनी पराय, सभी एक दूसरे के गले में हाथ डाले, उत सब का एक अंग बन जाते हैं आज जार्खन राज्य के दिर्वान की बेला में हमें संकल्प लेना है, कि हम जार्खन राज्य के पुनर दिर्मान के लिए कृत संकल्प है उद्योगों की तो यहां अपार संभाव नाएं हैं लेकिन अभी तक उन उद्योगों का उनके ऊपर कोई ध्यान नहीं दिया गया उनकी उपेच्छा की गई बस पैसा कमाने की मशीन, रेविन्यू कलेक्ट करने की मशीन समझा गया था आज हम संकल्पित हैं कि अपने मुर्जार है उद्योगों को हम फिर से नया जीवन देकर उनको हरा भरा बनाएंगे जार्खन का अलग राज्य एक अत्यंत ही उन्मत राज्य बनेगा यहां की जंता में लगन है परिश्वम करने की आदत है हमारे पास बहुत सारे संसाधन हैं जिनकी मदद से हम आगे बढ़ सकते हैं और इसलिए मैं विश्वास के साथ यह कह सकता हूं कि जार्खन का जो नया राज्य बन रहा है आने वाले वर्षों में उसकी गिंती देश के अग्रणी राज्यों में होगी मैं नई सरकार को भी अपनी शुब कामनाएं देता हूं और यहाँ आशा करता हूं कि जो चुनौतियां आज सरकार के सामने हैं जो इस प्रदेश की जन्ता के सामने हैं उसका वह डटकर मकाबला करेंगे परिश्रम करेंगे मेहनत करेंगे और किसी प्रकार कोई कोता ही नहीं बरतेंगे जन्दा की पूरी-पूरी सेवा करने में मेरी बहुत सारी शुप कामना है एक बार फिर यहां के लोक नित्य समूह नित्य हैं इनमें रास नित्य भी हैं और युद्ध नित्य भी आईए ऐसे ही नित्यों का हम आनंद ले करने में बार गोद में गरुब युद्ध जित्यों कामना है हैं एक बार फिर तर युद्ध गवी है घुद्ध लेख जाशी नित्य जाशी प्राइए लुद्ध जह दो Kayla ले खुर सुप मुड़ाँ झाल जुब उनन सावी कर दो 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 टुड़ाँ मुड़ाँ कि दुड़ाँ लाँ खुर सेका का घाई टो लाँ दुनिया के अनेक हिस्सों में आधुनिक्ता के पैरो तले अनेक आधिम भाशाएं समाप्त हो गई वहीं यहां के जन जाती समाज को या गौरब चाता है कि उन्होंने आधुनिक्ता के बावजूद अपनी आधिम भाशाओं को पूरी शिदत के साथ चिवित रखा है यहां के स्थानिय भाशाओं में मुंडारी, कुडुक, नाकपुरी, कुरमाली, संताली, खड़िया, पंचपरगनिया, आधि प्रमुख हैं बेटी करबा अपसोची मिलाए कोई नामा ददगार, कायूं पडल है लाशार, बेटी बाढल है कुँआर यहां करते हो वीपार, बेटी बाढल है कुँआर कल जोगे राइज देखू, कल जोगे राइज देखू